आज के इस टॉपिक में हम जानेंगे कि सिंगल इंब्रियो ट्रांसफर और मल्टिपल इंब्रियो ट्रांसफर में कौन सा बहतर है? सिंगल इंब्रियो ट्रांसफर क्या होता है और इसके क्या फायदे है? Single embryo transfer का मतलब है कि एक ब्रून को गरभाशे में डालना पहले के समय में day 3 के embryo transfer किये जाते थे जहां पर 2 या 3 से जादा embryos transfer करने पड़ते थे बट आज कल blastocyst यानि कि day 5 embryo जिसके की pregnancy rate काफी अच्छे होते हैं एक या 2 से जादा transfer नहीं किये जाते हैं कई बार patients के मन में ये misconception रहता है कि हमारे जितने जादा embryos transfer किये जाएंगे उतना ही हमारा pregnancy rate अच्छा रहेगा बट ये बिलकुल गलत है अगर हम 2 से जादा embryo transfer करेंगे और अगर multiple pregnancy लगती है तो आगे जाकर इसके बहुत सारे complications हो सकते हैं तो ऐसे कौन से patients होते हैं जहाँ पर single embryo transfer advice किया जाता है और हम क्या देखते हैं single embryo transfer advice करने से पहले उन patients में अगर ऐसे कोई patient है जिन में history है already कि उनका एक बच्चा है तो ऐसे patients में हम लोग single embryo transfer advice करते हैं ऐसे patients जिनकी बच्चे दानी में किसी तरीके की बनावती दिक्कत है unicornuate, uterus या bicornuate, uterus जैसी कोई भी दिक्कत है तो ऐसे patients में भी हम लोग single embryo transfer advice करते हैं अधिक उम्र की महिलाएं या जिन में hypertension, diabetes ऐसी बीमारियां हैं ऐसे लोगों में भी हम लोग single embryo transfer advice करते हैं कई बार IVF process के दौरान अगर महिला की उम्र कम है और उनके embryos की quality काफी अच्छी है तो ऐसे patients में भी हम लोग single embryo transfer करने के लिए advice करते हैं In today's scenario, IVF का success rate हम लोग ना की pregnancy लगने से बलकि घर में एक live healthy baby जाए इससे लगाते हैं किसी भी case में हम लोग एक या दो से जादा embryo transfer की सला नहीं देते हैं क्योंकि अगर multiple pregnancy लगती है तो chances of miscarriages, pre-term delivery, low birth weight baby अगर बच्चे को ICU में रखना पड़ जाए तो ऐसे cases में खर्चा आपकी embryo transfer के खर्चे से काफी जादा रहता है धन्यवाद क्योंकि अगर जादा आपकी लगती है